Okay sir Ji.
Thank you sir. Mahanayak Kashiram school of thinking के द्वारा चलाए गए पीबीएसपी प्रोग्राम के तहत सोशल ट्रांसफॉर्मर मूवमेंट में हिस्सेदारी कर रहे सहकारियों, आज जो छह विषय पीबीएसपी प्रोग्राम के तहत हमें बताए गए, उनमें से सेकंड विषय चल रहा है एजुकेशन का, हम उस पर आज बात करेंगे। साथियों, मैं बात करना चाहूँगा, we are here discussing rather exploring unexplored ideology of Ambedkarism. और ये सारी विधाएं जितनी भी बताई हैं, छह की छह जो पीबीएसपी ने रखी हैं, वो सारी सबका प्रयास यही है। तो मैं शुरू करता हूं कि बाबा साहब के अपने जीवन काल में उन्होंने चार गुरुओं का नाम लिया है। उसमें से गौतम बुद्धा पहले हैं, दूसरे संत कबीर जी, तीसरे महात्मा ज्योतिबा फूले जी और चौथे उनके कोलंबिया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर जॉन डीवे। तो मैं गौतम बुद्धा की बहुत थोड़ी सी फिलोसफी उनकी जो एजुकेशन की है वो teaching and preaching of Dhamma, और उसमें थिंकिंग स्किल भी थी, और राइटियस पाथ और प्योरिटी और अष्टक अष्टांगी मार्ग, दस परामिताएं, वो सब आप लोगों ने जानी होंगी। लेकिन उस सबको यहाँ ना कहते, जो हमारे रिलेवेंट की चीज़ है। मैं शुरू करूंगा अशोका के टाइम की जो एजुकेशन है, क्योंकि हमारा जो विनाश हुआ है वो इसी वजह से हुआ है, क्योंकि मनुवाद का विनाश महान अशोक के शासनकाल में हुआ और जो उनके टाइम में एजुकेशन सिस्टम था उसमें चार तरह की शिक्षाएं थी। आप लोगों ने भी जानी है, मैं दोबारा बता देता हूं। सबसे अहम उसमें आन्वीक्षिक का आन्वीक्षिकी शिक्षा थी, दूसरी त्रयी, तीसरी वार्ता, चौथी दंड नीति। त्रयी में तीन वेदाओं को पढ़ाया जाता था, उस समय अथर्ववेद नहीं था। और वार्ता में एग्रीकल्चर, पशुपालन, बिजनेस, व्यवसाय, इनसे संबंधित चीजों का ज्ञान था, दिया जाता था। और दंड नीति में प्रजा को अलग रखकर शासन करने की नीति केवल राज परिवार के बच्चों को दी जाती थी। और इसके अलावा जितने भी सब्जेक्ट थे वो सारे आन्वीक्षिकी आन्वीक्षिकी शिक्षा में आते थे। और उस आन्वीक्षिकी शिक्षा में भी बारह बहुत अहम सब्जेक्ट थे और उस बारह में से थिंकिंग स्किल सबसे अहम सब्जेक्ट था। आपको बारह सब्जेक्ट बताए गए हैं। उन थिंकिंग स्किल में ये सबके लिए वहाँ कंपलसरी थी from primary to post graduation और एजुकेशन सबके लिए फ्री थी और एजुकेशन में कोई पक्षपात नहीं था, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं था, वो महिलाओं के लिए भी थी, पुरुषों के लिए भी थी और सब कास्ट एंड क्रीड के लिए थी। और थिंकिंग स्किल के साथ साथ इमोशनल एजुकेशन का ज्ञान भी वहाँ दिया जाता था। लेकिन ब्राह्मणों को वर्चस्व अपना खत्म होते नजर आया इस शिक्षा से। तो बृहद्रथ की हत्या के बाद पुष्यमित्र सिंह ने जब मनुस्मृति की रचना हुई, उसमें शूद्रों से तीन अधिकार छीने गए और वो वहीं से हमारा जो पतन शुरू हुआ। वो अधिकार थे denying the right of education, right to weapon and right to property. Right to education और राइट टू वेपन, ये दोनों एजुकेशन ही हैं, क्योंकि ए, एक में पढ़ने लिखने की सोच विचार की शिक्षा है और दूसरे में अस्त्र शस्त्र की विद्या का सीखना है, वो भी एक एजुकेशन ही है। और जब हम इन दोनों से वंचित कर दिया है तो आप जानते हैं इसका परिणाम क्या हुआ होगा। लेकिन परिणाम से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, हमको इनसे क्यों वंचित रखा, उनको कुछ लाभ होगा। और जो उनको लाभ था, मेरी, मेरे अपने विचार में उन्होंने इसको हमसे ज्ञान से दूर रखा, क्योंकि अगर हम उनके इस ज्ञान को जान लेते तो हमें उनकी मूढ़ता, पाखंडवाद, खोखलापन जो उनके दिमाग में था उसकी जानकारी हो जाती और हम रिवोल्ट कर बैठते। दूसरा, हमें उनके धर्मशास्त्र और लिटरेचर में जो उनके बकवास लिखी है उसका ज्ञान हो जाता, हम तब भी रिवोल्ट कर पाते। तीसरा, जो लेबर है, जो आदमी परिश्रम कर रहा है, श्रमिक अपने निर्धारित मूल्य का मांग करता, अगर उसके पास में थिंकिंग स्किल होती, ज्ञान होता, विद्या होती, तो भी इनको नुकसान होता। चौथा, शिक्षा ग्रहण करने के बाद में हमें राइट और रॉन्ग, सत्य असत्य और राइटियसनेस की ज्ञान होता, और तब भी हम ये जान करके कि क्या गलत है क्या सही है, तब भी रिवोल्ट करते। और लास्ट में हम अपने पावर जो हमसे छीनी गई है उसको वापस स्नैच करने की कोशिश करते। तो ये इनको नुकसान होने के थे, इसलिए इन्होंने हमसे ये सारे अधिकार छीने और हमको इनसे वंचित रखा और कित-, लगभग 2000 सालों तक वंचित रखा। उसके बाद में हमारे यहाँ अंग्रेज आए और अंग्रेजों ने हमें पढ़ने का अधिकार हमें शुरू किया। इंग्लिश मीडियम स्कूलों में हमारे एडमिशन हुआ और हमारे महानायक ज्योतिबा फूले, महात्मा ज्योतिबा फूले अंग्रेजी स्कूल में पढ़े और सबसे पहले उन्होंने हमें एक अपनी एक छोटी सी कविता के साथ में हमें एक मूवमेंट दिया और सोशल ट्रांसफॉर्मेशन मूवमेंट की फाउंडेशन रखी। बहुत छोटी सी है, अभी चौटाले साहब जी ने आपको समझाया भी है, मैं थोड़ा उसको इंग्लिश में समझाने की कोशिश करता हूँ, उन्होंने हिंदी में समझा दिया है। विद्या बिना मति गेली, we have lost our ability to think and develop emotional intelligence. Emotional intelligence, भाव सुधि शिक्षा जो हमारी थी, ज्ञान था, भाव सुधि हमने खो दी in the denial of education. और ये क्यों हुआ? Due to our force ignorance. दूसरा, मति बिना नीति गेली, we have lost our process of self governance in denial of ability to think and develop emotional intelligence. हमने यहाँ सोशल इंटेलिजेंस भी अपनी खो दी उसके साथ साथ, नीति के साथ साथ। एंड नीति बिना गति गेली, we have lost our process of dynamism. Process of dynamism means social intelligence. हमने अपना सोशल इंटेलिजेंस खो बैठे in the absence of self governance. इतना नुकसान केवल इस एजुकेशन की वजह से हो गया। एंड मति बिना वित्त गेले, we have lost our financial system in the absence of process of dynamism. जब हमारा सोशल इंटेलिजेंस खत्म होगी तो हम गरीब हो गए, हमने अपने धन संपत्ति का अधिकार खो दिया। यानी वित्त बिना सुधर गए कचले। और जब हमारे पास धन की कमी हो गई तो we have gone to downfall और हम डाउनग्रेडेड हो गए। और ये सब कुछ हुआ केवल एजुकेशन की वजह से। और इतके अनर्थ एका अविद्यन के लिए, और इतने सारे अनर्थ केवल एक ही इस विद्या से हुए। And all of these downgradedness were caused due to forced ignorance और by the denial of education. तो हमारे सामने इसके चैलेंज क्या हैं? We have got two type of challenges.
PBSP के द्वारा we are being equipped with thinking skill and social intelligence to create corporative intelligence class. Corporative intelligence class. By that, we can prepare to face the challenges of Chamcha age, whatever Manyavar Kashiram ji has said, along with Manuvad. We can fight this both system. साथियों, इसी तरह से माता सावित्री बाई फूले ने भी अपनी एजुकेशन में कहा, लगभग मैं उसको अब नहीं समझाऊँगा यहाँ, और उनसे प्रेरित होकर बाबा साहब आम्बेडकर जी ने हमें तीन टूल दिए, वो थे एजुकेट, एजिटेट, ऑर्गेनाइज। महानायक कांशीराम स्कूल ऑफ थिंकिंग ने हमें इनके रियल मीनिंग समझाए, जो हम लोगों को उस तरह से नहीं मालूम थे जिस तरह से आज मालूम है। And now you everybody know, educate means learn and teach thinking skill. सोच, सो, सोच, समझने, सोचने, समझाने वाले को सोच, ये पहले सोचना होगा और सोच कर समझाना होगा। Agitate, learn and teach possibilities, possibilities तलाशनी होंगी और पॉसिबिलिटीज तलाशना सिखाना होगा। Organize, learn and teach creativity, और इसी से ही हम अपनी सृजनात्मक सृजनात्मकता सीखनी होगी, करनी होगी और सृजनात्मकता सीखकर सिखानी होगी। And forming thinking skill society, explore new possibilities, and from those new possibilities reconstruct intellectual corporative society by organizing experiences and create a new possibility. The process should go on. और ये प्रोसेस हमें बिल्कुल चलाते रहना है, ये कहीं रुकने वाला प्रोसेस नहीं है। जिस तरह से दूध को मथन, दही, दही को मथने से मक्खन, मट्ठा निक, मक्खन निकलता है, लेकिन हमारा निकल के भी नहीं रखना है। ये रहट के पानी की तरह से है, जो मालगाड़ी चलती रहती है और पानी आता रहता है, हमें उसको हमेशा दोहन करते रहना। तो पॉसिबिलिटीज हमें इसलिए तलाश करनी है because power of the power is the power of possibilities. ये बार बार ये स्लोगन दोहराया गया है एम के सोट द्वारा। And thinking is driver of possibilities and possibilities have no limit. Thinking skill is great magnet which converts possibilities into creativity. अब उसके बाद में जब हम चौथे गुरु की बात करते हैं, प्रोफेसर जॉन डोवी, तो उनकी भी एक एजुकेशन फिलोसफी जो बिल्कुल मॉडर्न है और डेमोक्रेटिक है। आज नए नए जमाने के हिसाब से 21वीं सदी की है फिलोसफी, और उनके कुछ स्लोगन हैं, वो पहले समझने होंगे। There is necessity of food for body, similarly education is necessity of life of a man, and education itself is life. बड़ी सिंपल सी लैंग्वेज है, इसमें हिंदी में समझाने की मेरे लगता है आवश्यकता नहीं है। Analyse your past and design your future. Education is social function, education is direction, education is growth.
ये सारे एजुकेशन के अंदर इसके मोटिव हैं। इनसे हमें इन सब की प्राप्ति होती है। आदमी को जैसे खाने के लिए भोजन चाहिए और ऐसे ही आदमी को शिक्षा की अति आवश्यकता है। एजुकेशन फिलोसफी उनकी क्या थी? उनकी एजुकेशन फिलोसफी के दो पर्पज थे। एक तो उनकी फिलोसफी साइंटिफिक है और इनोवेटिव है। ये हमें आगे डेवलप करने का अवसर देती है और तरीके बताती है। और उनकी education system common for all, useful for the community, ये थ्री सी का फॉर्मूला है, and should be commutative, easily transferable. लोकतंत्र के लिए बिल्कुल यूजफुल है, लोक कल्याण के लिए है, सबके लिए एक सी है और इसको आगे बड़ी आसानी से ट्रांसफर भी किया सकता है। Education is of the experience, by the experience and for the experience. और उनकी सोशल, इनकी एजुकेशन पॉलिसी के दो बड़े एम है। एम तो बहुत सारे हैं, लेकिन मेरे समझ में आए दो बड़े एम है जो मैंने एजुकेशन उनकी जो है डेमोक्रेसी एजुकेशन से लिया, natural development and social efficiency.
Efficiency.
Now साथियों, I will go, हमारा पर्पज जो एम के सोटी का है, जो उन्होंने हमें पर्पज दिया है, जो मंत्र दिया है, उस मंत्र से हमें प्राप्ति क्या होगी, उसके सेवन स्टेप्स हैं। What are those seven steps? Education is an exploration of experiences. पहले भी, कल भी किसी साथी ने कहा था कि education is knowledge plus thinking. जब तक हम सोचेंगे नहीं, नॉलेज हमारा पड़ा रह जाएगा, किसी काम का नहीं है। और नॉलेज है उसमें जब हम पढ़ेंगे, थिंकिंग इसके लगाएंगे तो हमें एक्सपीरियंस गेन होगा। तो that's why education is an exploration of experiences. हमें अपने अनुभवों का शोधन करना है, वही एजुकेशन है। Education is continuity of experience. इसी तरह से हमें अनुभव प्राप्त होते जाएंगे और ये कंटिन्यूटी बनी रहेगी। और इन दोनों, जब हमें इस तरह के एक्सपीरियंस हो जाएंगे, by reorganizing our experiences we can reconstruct our experience and can convert into performance. इसी से हमारी परफॉर्मेंस डिसाइड होगी, जब हमारे एक्सपीरियंस उसमें काम करेंगे उससे रिकंस्ट्रक्शन होगा। और by this reconstruction our performance will create and develop sensitive attitude, and this which will convert into individual efficiency, and our individual efficiency will develop our social efficiency, and by reconstruction of social efficiency we will get a dignified life. और हमारा एम क्या है? एम के सोटी का, एम के सोट का एम क्या है? प्रबुद्ध भारत का निर्माण।
Yes.
This is the formula which M K Soti has given to us.
ये पांच उनके जो caste, culture, culture of stupidity, education, thinking skill, cooperation, reconstruction, restructuring, reconstruction और अशोका का राज आएगा, भारत को मुक्त बना, हम सबको मुक्त बनाएगा। ये फॉर्मूला हम इसी से निकालते हैं। Then by experiences जब हम अपनी लाइफ में इस्तेमाल करेंगे और अपने बच्चों को समझाएंगे, फिर बुद्ध भारत का निर्माण करेंगे, तब हम कह सकते हैं साथियों, फिर से मैं बोलूंगा, अशोका का राज आएगा और भारत को, हम सबको भयमुक्त बनाएगा। मैं अपनी वाणी को यहीं विराम दूंगा।
आप चाय लोगे कि खाना ही खाओगे? खाना बन चुके आपका।
जय भीम।
क्या?